नमस्कार, मैं हूं सुजीत सागर और आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का सबसे बड़ा YouTube news channel live cities. जैसा कि आपको पता है, लोकतंत्र के महापर्व के अंतिम चरण के मतदान 19 मई को होने हैं। इसी को लेकर तेजस्वी प्रसाद यादव, नेता प्रतिपक्ष बिहार, ने एक चिट्ठी लिखी है बिहार वासियों को। उनकी जो पूरी चिट्ठी है वो आपको हम पढ़कर सुनाते हैं, उन्होंने क्या कुछ लिखा है। प्यारे बिहार वासियों, आज जब पूरा देश लोकतंत्र के उत्सव के आखिरी चरण में प्रवेश करने वाला है, मैं एक एक बिहारवासी का हृदय से आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने मुझे पूरे जोश और खरोश के साथ, पूरी ताकत, मेहनत और लगन के साथ महागठबंधन का समर्थन किया। बिहार में महागठबंधन जिस अभूतपूर्व जीत की तरफ बढ़ रहा है वो आपके बिना संभव नहीं था। अगर बिहार में एनडीए ने आखिरी चरण से पहले ही हार मान ली तो बिहार वासियों, ये आपके द्वारा कदम कदम पर हमारे ऊपर जताए अटूट विश्वास का और प्रेम का ही नतीजा है। ये हम नहीं थे, ये आप थे जिन्होंने अपने घरों में, अपनी गली में, अपने नुक्कड़ और चौराहों पर, अपने खेतों में, अपनी दुकानों पर राष्ट्रीय जनता दल के हरे रंग के इतने झंडे लगाए कि एनडीए के नेताओं को हरे रंग से नफरत हो गई। वो बिहार की जनता ही है जिसने जगह जगह पर पलटू चाचा का विरोध किया और हमें सिर आंखों पर बैठाया। जन जन ने महागठबंधन के समर्थन में इतने नारे लगाए कि पलटू चाचा अपना घोषणा पत्र तक दुनिया को दिखाने की हिम्मत नहीं कर सके। इन्हीं नारों का असर है कि जो मोदी कल तक आम, कुर्ते, डिजिटल कैमरा और ईमेल के प्रयोग की भी बातें कर रहे थे, उनके मुंह से अपनी एकमात्र प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल का जवाब तक नहीं निकला। सरकार के अत्याचारों से त्रस्त जनता ने महागठबंधन के पक्ष में ऐसा राग मल्हार गाया कि एनडीए की हार के बादल घने हो गए और मोदी जी की रडार ने जीत के सिग्नल पकड़ने बंद कर दिए। बिहार के जन जन ने एक साथ मिलकर एकता का ऐसा सुर महागठबंधन के पक्ष में छेड़ा कि एनडीए का सुर बिगड़ गया और उनमें फूट पड़ने की खबरें आने लगी। ये आपके महागठबंधन को अपार समर्थन का ही असर है कि पलटू चाचा से फिर से पलटी मारने के कयास लगने शुरू हो गए हैं। चुनाव के दौरान आपका विश्वास मेरे लिए सबसे बड़ी शक्ति बनकर उभरा है और पिता की अनुपस्थिति में मुझे ऊर्जा देने का काम किया है। इसके लिए मैं आपका हमेशा ऋणी रहूंगा। मैं बिहार की माटी के हर इंसान को यह भरोसा दिलाना चाहता हूं कि जितना अभूतपूर्व जन समर्थन आपने चुनाव के दौरान मुझे दिया है, उससे ज़्यादा सेवा भाव और कर्तव्यनिष्ठा से मैं बिहार की जनता के न्याय की लड़ाई लड़ूंगा। मैं रुकूंगा नहीं, मैं थकूंगा नहीं, तब तक जब तक हर वंचित, हर गरीब, हर शोषित, हर दलित, हर ज़रूरतमंद को उसके हिस्से का हक नहीं दिला देता। मेरा जीवन हमेशा बिहार की जनता की सेवा को समर्पित रहेगा। आपका Tejashwi Yadav.
तो ये लंबा चौड़ा पत्र बिहार वासियों के लिए तेजस्वी यादव की तरफ से आया है। कहीं ना कहीं बिहार वासियों के लिए इस तरह का जो पत्र तेजस्वी यादव ने जो दिया है, ये उनके सेवा भाव को दिखाता है, ये उनकी उम्मीद को दिखाता है कि जनता पर उनका कितना भरोसा है कि दो, 2019 लोकसभा चुनावों में जनता उनका समर्थन करेगी। कहीं ना कहीं ये उनके प्रेम को दर्शाता है, ये उनके सेवा भाव को भी दर्शाता है। लालू यादव की अनुपस्थिति में तेजस्वी प्रसाद यादव ने जिस तरह से राजद को संभाला है और महागठबंधन के एक बेहतरीन नेता के रूप में अपनी छवि बनाई है, राहुल गांधी के साथ मंच साझा किया है, कहीं ना कहीं ये राहुल गांधी के साथ साथ लालू प्रसाद यादव की अनुपस्थिति में तेजस्वी यादव ने जो काम किया है, ये राजद को, महागठबंधन को जीत दिलाएगा। फिलहाल देश दुनिया बिहार की हर छोटी बड़ी खबर के लिए आप बने रहें live cities के साथ। खबरों को विस्तार से पढ़ने के लिए live cities dot in पर जरूर जाएं। धन्यवाद।